Hello everyone, welcome to AnubhaSTUDYFacts. आज से हम गाइस एक EVS के लिए एक नई सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। ये आपको CTET, MPTET, UPTET, REET और KVS जैसे एग्जाम्स जहां पर EVS से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वहां पर आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगी। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बोला था, EVS के लिए ये एक यूथ कंपटीशन टाइम्स की एक बुक आती है और सबसे पहले यहाँ पर मैं मेंशन कर दूं तो ये उन लोगों के लिए स्पेशल वीडियो बनाई जा रही है जो लोग या तो ये बुक परचेज नहीं कर पा रहे हैं because of any reason, या फिर उन लोगों के पास बुक नहीं है, तो उन लोगों के लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ ताकि उन लोगों को पढ़ने में हेल्प मिल सके और उनको पता चल सके कि EVS से किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और रही बात, तो ये कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ये मेरी खुद की पर्सनल चॉइस है EVS को लेकर कि ये बुक मुझे ठीक लगती है क्वेश्चंस को लेकर। हालांकि इसमें भी मिस्टेक्स हैं और जैसे जैसे आगे हम बढ़ते जाएंगे जहां पर मिस्टेक्स लगेगी मैं आपको बताती जाऊंगी। इस वीडियो को बनाने का जो उद्देश्य है वो केवल ये कि जो लोग जुड़े हुए हैं इतने टाइम से उन लोगों की हेल्प कर पाना कि थोड़े बहुत भी अगर इससे क्वेश्चंस पूछे जाएं, आपको कंसेप्ट्स क्लियर हो, तो ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो आज का सेशन हम शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहले यहाँ पर एक चीज़ जो मुझे अच्छी लगती है वो इस बुक में ये है कि आपको UPTET, CTET, उत्तराखंड जो टेट आता है वो, मध्य प्रदेश मतलब MPTET, छत्तीसगढ़, बिहार, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, इन सब के टेट के क्वेश्चन एक जगह मिल जाते हैं। इसलिए मैं इस बुक को थोड़ा सा मुझे ठीक लगती है कि EVS से क्वेश्चंस जहां भी अलग-अलग अदर स्टेट्स में पूछे गए हैं वो एक जगह आपको मिल जाता है। तो आज का सेशन हम शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, सन 1853 में भारत की पहली यात्री ट्रेन चली थी। अब इसमें आपको ये भी पता चलता जाएगा कि क्वेश्चन का पैटर्न किस तरीके से पूछा जाता है। भले ये यूपी टेट का हो, CTET का हो, लेकिन हो सकता है कि जो अदर स्टेट के क्वेश्चंस हो वो एमपी में पूछ लिए जाए, एमपी के क्वेश्चन REET में पूछ लिए जाए, REET के क्वेश्चन यूपी टेट में पूछ लिए जाए। इसलिए हम हर तरीके से तैयार रहेंगे और जो जो क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं हम इनको डिस्कस करते रहेंगे और जहां मुझे लगेगा कि एक्सप्लेनेशन की जरूरत है वहां मैं आपको एक्सप्लेन भी करूंगी। तो इसका क्या है, ये सभी को इसका आंसर बहुत पता होगा, बहुत पहले से ये बात हम जानते हैं कि बंबई से थाने के बीच में जो पहली ट्रेन हुई थी वो चली थी। एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ आयोजित होता है? तो ये सोनपुर में होता है। और हम इसको कोशिश करेंगे वन लीनियर फैक्ट्स के रूप में जल्दी से डिस्कस करने की। आप चाहें तो वीडियो पॉज कर पॉज करके इसकी नोट्स भी बना सकते हैं। फिर है National Integration Council was established, जो राष्ट्रीय एकता परिषद है उसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1961 में। और अगर जिन लोगों के पास ये बुक है और अगर उससे भी कोई आंसर आपको हो सकता है जो गलत लगे या डिस्कस करना चाहते हैं तो वो इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। फिर है समता के अधिकार का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में मिलता है? तो संविधान के किस अनुच्छेद में मिलेगा? आर्टिकल 14 टू 18 में। देखो इसमें थोड़ा सा और एक्सप्लेन भी किया है, हम यहाँ पर भी डिस्कस कर लेते हैं। समानता समता का जो अधिकार है वो 14 से 18 अनुच्छेद में है। स्वतंत्रता का अधिकार है अनुच्छेद 19 से 22 में है। शोषण के विरुद्ध अधिकार की बात है तो वो 23 से 24 अनुच्छेद में है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार की अगर बात है तो 25 से 28 में है। सांस्कृतिक व शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस उनतीस से 30 में है और संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 में है।
अभी हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया था? समता का अधिकार। तो समता का अधिकार मतलब यहाँ पर लोग इक्वल हैं, समता समानता का अधिकार, बात एक ही अनुच्छेद 14 से 18 में। लेकिन अब हमें ये सारे अनुच्छेद भी याद होने चाहिए कि अगले क्वेश्चन में किस तरीके से क्वेश्चन पूछ ले तो हम उसके लिए तैयार रहेंगे। फिर बात आती है which country has a flexible constitution, तो इसके ऑप्शन है चाइना, अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम और इंडिया। तो क्या है? यूनाइटेड किंगडम इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ देख लीजिए, यूनाइटेड किंगडम इसका आंसर हो जाएगा। चलिए फिर आगे बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित में से किस प्रदेश में रेंडियर पाया जाता है? तो कहां पर पाया जाएगा? टुंड्रा प्रदेश में। टुंड्रा प्रदेश में क्या है? रेंडियर पाया जाएगा। उसके बाद है which one of the following is not a temperate grass land, कौन सा नहीं है? देखिए जो नहीं वाला जो लाइन होती है इसको थोड़ा सा ध्यान में देना पड़ता है क्योंकि हमसे मिस्टेक्स हो जाती हैं कभी कभी जल्दी जल्दी में। तो कौन सा नहीं है? कंपास नहीं है। कंपास क्या है? उष्णकटिबंधीय वाला है। कंपास क्या है? उष्णकटिबंधीय घास स्थान है। अब इसको थोड़ा सा यहाँ पर देखो समझ लेते हैं। उष्णकटिबंधीय जो घास स्थान है उनके क्या क्या नाम है? सवाना, कंपास और लानोस। हमसे क्या पूछा गया था? शीतोष्ण घास प्रदेश कौन सा नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो कंपास नहीं है। अब शीतोष्ण कटिबंधीय घास स्थान कौन कौन से हैं? तो पंपास, प्रेयरी, बेल्ट, स्टेपी और डाउन्स, ये हम याद रखेंगे। हमसे क्या पूछा गया था? नहीं है तो कंपास नहीं है। क्यों? क्योंकि कंपास क्या है? उष्ण कटिबंधीय घास स्थान है। तो सवाना, कंपास और लानोस उष्ण कटिबंधीय हैं और पंपास, प्रेयरी, बेल्ट, स्टेपी और डाउन्स क्या है? शीतोष्ण है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। जनसंख्या के आकार के अनुसार बृहत्तम महाद्वीप कौन सा है? तो ये सभी को पता होगा, एशिया। फिर है where does Tharu tribe live in India, Bharat में जो थारू जनजाति है वो कहाँ निवास करती है? तो उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में। जब इस तरीके से ए और बी दो आंसर्स होते हैं तो एग्जाम में अगर आप इन दोनों में से कोई भी मार्क कर कर आओगे तो वो आपको प्लस पॉइंट ही मिलता है। फिर उसके बाद है Bhilai steel plant is situated in, तो भिलाई कहाँ पर? छत्तीसगढ़ में। भिलाई स्टील प्लांट कहाँ पर सिचुएटेड है? छत्तीसगढ़ में। कुछ कुछ क्वेश्चंस तो यहाँ पर देखो मैंने आपको उस दिन भी बताया था EVS में क्या होता है, जो हमारा पर्यावरण है वो सोशल साइंस, साइंस और EVS तीनों को समग्र रूप से ही मानता है। तो यहाँ पर आपको सभी तरीके से क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट है भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था कहाँ पर है? तो पंचायती राज संस्थाओं में। ठीक है, पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था है। फिर in order to be appointed as the governor of state one must have attain the age of, अगर किसी व्यक्ति को राज्य के राज्यपाल के लिए नियुक्त किया जाए तो उसे कम से कम क्या मतलब उसकी जो एज है वो कम से कम कितनी होनी चाहिए राज्यपाल के लिए, तो 35 होनी चाहिए। नेक्स्ट है Choose the right code after comparing list first. अब यहाँ पर देखो, इस चीज को थोड़ा सा समझने की कोशिश करना कि जब इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं तो हमें क्या किस तरीके से करना चाहिए। सबसे पहले हमें ये, ये जो चार है, हमें इनमें से सपोज कोई एक या दो ऑप्शन आ रहे हैं। जैसे हमें क्या आ रहा है कि ये जो राज्य है इसका जो आंसर है वो राज्यपाल है, मतलब बी का हमें तीसरा ऑप्शन लग रहा है। तो अब हम यहाँ देखेंगे बी का तीसरा ऑप्शन इन दो में है, मतलब ये दो ऑप्शन हमारे कैंसिल हो गए। अब जो हमारा काम है वो चूंकि आधा हो गया है, अब हमारा आंसर ए और बी में से ही कोई होगा। अब हम देख लेते हैं कि ग्राम पंचायत जो है वो हमें थोड़ा थोड़ा समझ आता है कि ग्राम panchayat is related to sarpanch, मतलब जो डी है उसका ऑप्शन क्या है, टू है। सपोज हमें भारतीय संघ नहीं आ रहा है, हमें नगर निगम नहीं पता है, अब हमें केवल क्या पता था, राज्य का राज्यपाल पता था और हमें ग्राम पंचायत का सरपंच पता था। तो अब हमारा ऑप्शन बी हमें लग रहा है कि डी का टू और बी का थ्री केवल हमको एक ऑप्शन में दिख रहा है, तो हमारा जो आंसर होगा वो बी सही हो जाएगा। अब हम इसे और देख लेते हैं, भारतीय संघ क्या है। भारतीय संघ हाँ थोड़ा बहुत अगर दिमाग में आ रहा है तो ठीक है, वरना हम बी को ही टिक कर देंगे। तो एक बार हम इसको देख लेते हैं, भारतीय संघ क्या है। यहाँ पर इसके सही चुनाव है, इसमें प्रधानमंत्री, राज्य के राज्यपाल, नगर निगम के मेयर और ग्राम पंचायत के सरपंच। इस तरीके से जब ये कूट वाले आंसर आते हैं या ये सूची वाले, लिस्ट वाले या ए का बी, बी का, इस तरीके से कुछ आता है, तो यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर हम ये चीज़ ध्यान में रखेंगे कि जो ऑप्शन हमें आता होगा उसका हम आंसर देखकर अलग से दो ऑप्शंस को बिल्कुल नेग्लेक्ट कर दिया करेंगे, तो हमारा काम आधा हो जाता है। फिर बात आती है कि अनुच्छेद तीन सौ जो छप्पन है उसका प्रथम बार जो प्रयोग है वो कब और कहाँ किया गया था, तो वो किया गया था केरल में 1959 में। चलिए नेक्स्ट पर बढ़ जाते हैं। फिर बात आती है नगर निगम द्वारा कौन सा कर लगाया जा सकता है। तो नगर निगम के द्वारा देखो होम टैक्स लगाया जाता है, टोल टैक्स लगाया जाता है, एंटरटेनमेंट टैक्स लगाया जाता है, तो सभी उपरोक्त तो सभी। फिर बात आती है the world's most problematic aquatic weed also known as terror of Bengal. संसार का जो सर्वाधिक समस्याकारी जलीय खरपतवार है जिसे हम बंगाल का आतंक कहते हैं वो क्या है? तो यहाँ पर देखो उसका नाम हमको पता होना चाहिए कि टेरर ऑफ बंगाल जिसे एक्वाटिक वीड कहते हैं उसका नाम है जलकुंभी, वाटर हायासिंथ। फिर बात आती है the abiotic property of virus. Abiotic मतलब ए मतलब है एब्सेंट, ठीक, मतलब जो निर्जीव चीज है। अब वायरस के अजैविक होने का हमको लक्षण बताना है तो it can be crystallized, it can be crystallize, crystal के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। ये क्या होगा, इसका अजैविक होने का लक्षण होगा। फिर बात आती है plant hormone that help in ripening in fruits. ये आपको साइंस में मैंने पढ़ाया है, अगर आपने मेरी साइंस वाली सीरीज देखी होगी तो आप इसको हिट कर लेंगे कि जो इथाइलिन है वो हेल्प करती है फ्रूट राइपनिंग में, फलों को पकाने में। चलिए नेक्स्ट पर बढ़ जाते हैं।
यहाँ पर ये क्वेश्चन है फ्री लिविंग एन एरोबिक, ध्यान रखिएगा फ्री लिविंग तो है, ये सबको पता है, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया सबको नाम पता है, राइजोबियम, क्लोस्ट्रीडियम, एजोटोबैक्टर, बट यहाँ पर क्या पूछा गया है, यहाँ पर एन एरोबिक पूछा गया है। तो इसका जो एन एरोबिक में आंसर है वो क्या है, क्लोस्ट्रीडियम है। इसका जो आंसर है वो क्लोस्ट्रीडियम है। फिर बात आती है कि किस प्रकार का जो डीएनए है वो कोशिका में सामान्य रूप से पाया जाता है, तो कौन सा, बीडीएनए। देखो मैंने कहा था ना यहाँ पर साइंस, सोशल साइंस, EVS तीनों के क्वेश्चन इकट्ठे करके पूछ लिए जाते हैं। अचल जीव का नाम बताना है तो अचल जीव का नाम है यूप्लेक्टेला। लीच, काइटिन और इक्नस ये जो होते हैं ये चलायमान होते हैं, लेकिन हमसे चूंकि अचल पूछा गया है तो यूप्लेक्टेला। फिर बात आ जाती है कि यूनिट ऑफ प्रोटीन, मतलब प्रोटीन किससे मिलकर बनते हैं, तो ये भी आपने मेरी साइंस सीरीज में देखा होगा, अमाइनो एसिड से मिलकर बने होते हैं। Which organelle is absent in plant cell? Plant cell में अगर हम बात करें तो प्लास्टिड पाया जाता है, वैक्यूल पाया जाता है, सेल्यूलोज सेल वॉल किससे मिलकर बनी होती है, सेल्यूलोज से मिलकर बनी होती है। तो ये सब आपने पढ़ा होगा, बट सेंट्रोसोम जो है वो एनिमल सेल में पाया जाता है। तो यहाँ पर पूछा गया था कि अनुपस्थित है, मतलब सेंट्रोसोम इसका आंसर हो जाएगा। ये भी मेरी साइंस सीरीज में, अगर आप लोगों ने साइंस सीरीज फॉलो कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके कोई भी साइंस से रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं छूट पाएंगे। फिर बात आती है लार्जेस्ट ग्लैंड, ये भी मैंने पढ़ाया हुआ है मेरी साइंस सीरीज में, तो लिवर जो है वो लार्जेस्ट ग्लैंड है ह्यूमन बॉडी की। फिर है स्टेट बर्ड बताना है उत्तर प्रदेश का, तो उत्तर प्रदेश का जो स्टेट टेट है वो क्या है, सारस क्रेन है। फिर बात आती है hamlet is associated with which settlement, तो किससे है ये, ग्रामीण से रिलेटेड है। फिर बात आती है विच इज वॉल्केनो माउंटेन, अब हमें ज्वालामुखी पर्वत का नाम बताना है, मतलब ये जीएस का क्वेश्चन हो गया, सोशल स्टडीज का क्वेश्चन हो गया, तो ये क्या है, किलीमंजारो। किलीमंजारो क्या है, ज्वालामुखी पर्वत है। फिर बात आ जाती है एली Elephanta island is located at, अब जो एलिफेंटा द्वीप है वो कहाँ पर स्थित है, तो मुंबई तट पर, मुंबई तट या फिर मुंबई कोस्ट। फिर है monsoon forest are found where rainfall is, अब जो मानसूनी वन है वो कहाँ पर पाए जाएंगे, जहां पर वर्षा कितनी हो, 70 से लेके 200 सेंटीमीटर तक, वहां पर मानसून फॉरेस्ट पाए जाते हैं। और आज के लिए लास्ट क्वेश्चन है, कार्बी एंगलोंग पठार विस्तारित है, विस्तार उसका कहाँ तक है, विस्तार कार्बी एंगलोंग का तो पेनिनसुलर प्लेट्यू तक, पेनिनसुलर प्लेट्यू प्रायद्वीपीय पठार। ये बात यहाँ तक 30 क्वेश्चंस हमारे कंप्लीट होते हैं। आई होप आपको ये सेशन है ये पसंद आया हो। यहाँ पर ये देखिए एक बार और बता देती हूँ, ये उन लोगों के लिए सीरीज है जो लोग ये बुक अब बिल्कुल, चूंकि REET का भी टाइम है और हो सकता है किसी भी रीज़न से परचेज ना हो पा रही हो, नहीं मिल पा रही हो, तो उन लोगों के लिए है जो ग्रामीण क्षेत्रों में है, जहाँ पर आप लोग EVS से रिलेटेड क्वेश्चंस देखना चाहते हैं। तो मेरी एक छोटी सी कोशिश है, अगर ये कोशिश पसंद आए तो आप लाइक कर कर और कमेंट कर कर बता सकते हैं मुझे कि आप, ताकि जो भी अगली वीडियो बनाऊं तो मुझे पता चले कि आप लोगों को इससे हेल्प मिल रही है। नेक्स्ट वीडियो में अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा मिलता है तो नेक्स्ट वीडियो में ये इसी बुक के और आगे के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेकर आऊंगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thanks for watching this video.